Hello everyone, welcome to my channel PKP. आज की क्लास में हम क्लास फिफ्थ EVS NCERT का chapter number nine to chapter number twelve देखेंगे और इम्पॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे जो कि एग्जाम में आता है। आपकी जो पीडीएफ है वो अपलोड हो चुकी है क्लास थर्ड और क्लास फोर्थ की। बाकी जो क्लास फिफ्थ की पीडीएफ है वो अभी टाइपिंग चल रही है। आपको दो तीन दिन के अंदर ही क्लास फिफ्थ की भी पीडीएफ अपलोड हो जाएगी। डिस्क्रिप्शन से जाकर आप डाउनलोड कर लेना उसे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की क्लास चैप्टर नाइन। चैप्टर नाइन का नाम क्या है? अप टू गो, ठीक है। देखते हैं अप टू गो का मतलब यहाँ पर क्या है। ऊंचाई पर जाने से लेकर किसकी बात हो रही है कि मतलब माउंटेन पर जब जाते हैं क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना होता है, क्या नहीं, ठीक है। तो वही चीज़ें बात हो रही हैं यहाँ पर और देखते हैं कि इसकी क्या स्टोरी है, ठीक है। इसमें माउंटेनियर के बारे में बात की गई है और हमको पता है कि जो हमारे इंडिया की हैं बछेंद्री पाल, ठीक है, वो फर्स्ट इंडियन वुमेन थी जो कि कहाँ गई थी, माउंट एवरेस्ट पर गई थी। और अगर वर्ल्ड वाइड बात की जाए तो वो पांचवी थी। तो बस यही सब चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करना है और यहाँ से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो देखते हैं सबसे पहला पॉइंट यहाँ का, रॉक क्लाइंबिंग। रॉक क्लाइंबिंग का मतलब क्या होता है? चट्टानों पर चढ़ना। रॉक का मतलब होता है चट्टान, क्लाइंबिंग का मतलब क्या होता है? चढ़ना। चट्टानों पर चढ़ना क्या कहलाता है? रॉक क्लाइंबिंग कहलाता है। अब हमको किसके बारे में पढ़ना है? बछेंद्री पाल के बारे में पढ़ना है, ठीक है। बछेंद्री पाल कौन थी? इंडिया की पहली वुमेन जो कि कहाँ पर माउंट एवरेस्ट पर गई हैं, ठीक है। और इन्होंने ही गाइड किया था किसको? अरुणिमा सिन्हा को। अरुणिमा सिन्हा के बारे में भी आपने सुना होगा, ठीक है, कि उनके दोनों पैर कट गए थे ट्रेन से, है ना। तो उसकी वजह से फिर जब वो हॉस्पिटल में थी तो उनकी जब आँख खुली, जब उनको होश आया तो उन्होंने ये चीज़ें देखी कि उनके पैर नहीं हैं और आर्टिफिशियल पैर लगते हैं उनके। फिर वो सबसे पहले जिस लेडी से मिलती हैं वो बछेंद्री पाल ही होती हैं, क्योंकि वो डिसीजन ले चुकी होती हैं कि उन्हें भी माउंटेनियर बनना है, ठीक है। तो ऐसी ही कुछ स्टोरी बछेंद्री पाल की है, देखते हैं क्या है कैसे, ठीक है। तो ये कहाँ की हैं सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। ये गढ़वाल, गढ़वाल कहाँ पर? उत्तराखंड के नाकुरी गाँव की थी, ठीक है। नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियर से पहाड़ पर चढ़ने की ट्रेनिंग ली। मीन्स इन्होंने जिस इंस्टीट्यूट से पढ़ाई की उसका नाम था नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग। यहाँ से इन्होंने क्या किया, अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट की और इनको जो गाइड करने वाले थे वो थे ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह, ठीक है। मीन्स इनके जो गाइडर थे वो थे ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह। नेक्स्ट पॉइंट जो आपको याद रखना है कि यह भारत की पहली महिला और विश्व की पांचवी महिला थी, यानी कि अगर वर्ल्ड वाइड बात की जाए तो वर्ल्ड की ये फिफ्थ पोजीशंस वाली और इंडिया की ये फर्स्ट वुमेन थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर कदम रखा था, ठीक है। और ये कितनी देर वहाँ पर रही? 43 मिनट तक ये रही वहाँ पर, ठीक है। इतना पॉइंट आपको याद रखना है इनके बारे में। अब नेक्स्ट पॉइंट आपको जो है ये चीज़ याद रखना है इनको कि ये कब गई हैं, तो याद रखना है कि 23 मई 1984 को, 23 मई 1984 को ये गई थी। और इन्होंने कितनी देर का समय बिताया वहाँ पर? 43 मिनट का समय बिताया, ठीक है।
नेक्स्ट आता है आपका विटामिन और आयरन। यहाँ पर कुछ पॉइंट है जो हमको क्या करना है, याद रखने वाली बात है कि विटामिन और आयरन हमें क्या देता है। तो ये बायोलॉजी का वैसे टॉपिक है, बट यहाँ पर जो माउंटेनियर होते हैं उनको इन सब चीज़ों का खाने पीने का भी बहुत ध्यान रखना होता है कि वो उन्हें क्या खाना है क्या नहीं खाना है, ताकि उनकी बॉडी में कोई वीकनेस ना आने पाए, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत ध्यान देने वाली बात है कि उन्हें क्या खाना पड़ता है, ज़्यादा से ज़्यादा किस चीज़ पर फोकस करना पड़ता है। तो उन्हें विटामिन और आयरन चीज़ें खानी होती हैं जो उन्हें क्या करती है, ताकत देती है, और ठंड में भी उन्हें क्या देती है, गर्मी देती है। क्योंकि आपको पता है माउंट एवरेस्ट एक ऐसी जगह है जो कि कोल्डेस्ट प्लेट प्लेस माना जाता है, ठंडी जगह मानी जाती है, तो वहाँ पर गर्माहट की सख्त ज़रूरत होती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है टेकला गांव। टेकला गांव जो है वो 1600 मीटर ऊंचा है, ठीक है। कहाँ पर है ये? राजस्थान में है। कहाँ पर राजस्थान के? तो झलवार, झलरा पतल नामक जगह पर, ठीक है, राजस्थान में है टेकला गांव जो कि 1600 मीटर ऊंचा है। नेक्स्ट पॉइंट आपको जो याद रखना है, चढ़ते समय शरीर का कोण कितना होना चाहिए? 90 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। और जो पीठ होती है यानी कि बैक होता है हमारा, वो कैसा होना चाहिए? एकदम सीधे पोर्शंस में होना चाहिए। इसका मतलब समझ आ रहा होगा कि जो एंगल ऑफ आवर बॉडी है वो कैसा होना चाहिए? 90 डिग्री होनी चाहिए हमारी बॉडी का एंगल जब हम चढ़ रहे हों। And the back should be straight, और जो पीठ है वो कैसा होना चाहिए? एकदम सीधा होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, ये बचपन में एक बार पिकनिक पर गई थी और 4000 मीटर ऊंची चोटी पर चढ़ गई थी। इनके गाइड गाइडर ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह थे, जो मैंने पहले ही डिस्कस कर दिया है आपसे। माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है? तो नेपाल में है, और नेपाली लोग इसे क्या कहते हैं? सागर माथा कहते हैं। और इसकी ऊंचाई आपको याद रखनी है कितना है? Eight eight four eight means eight thousand eight hundred forty eight, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऊंचा है। किलोमीटर मत समझ लेना, ऑप्शन में दोनों ही चीज़ें रहेंगी, ठीक है। अब ये क्या था कि जब ये गई थी तो इनका कोई ना कोई तो ग्रुप का लीडर भी रहा होगा। तो एक अच्छे नेता की, एक अच्छे लीडर की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, ये बातें बहुत याद रखने वाली होती हैं कि एक अच्छा लीडर कौन हो सकता है, ठीक है। तो आपको पता है ये सब चीज़ें बताने वाली नहीं है, आपको खुद समझना है कि जो दूसरों की हेल्प करता है, है ना, दूसरों की मदद करता है, उन्हें आगे बढ़ने दे, पहले आप वाली बात उनके अंदर, पहले आप वाली फीलिंग हो कि पहले आप जाइए फिर हम, ठीक है। ये नहीं कि इस सीट पर नहीं मुझे बैठना है, ठीक है, ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जो ठीक से ना चढ़ पाए उनकी मदद करनी चाहिए, और जो लीडर है वो खुद ही एक अच्छी जगह ढूंढे जहाँ पर सारे लोग रुक सकें और आराम कर सकें, ठीक है। और जो बीमार हो उसकी देखभाल भी करें, और पूरे ही अपने ग्रुप के लिए क्या करें, फूड अरेंजमेंट यानी कि खाने की व्यवस्था करें। और सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर याद रखने वाली है वो ये है कि गलती किसी की भी हो पर लीडर को क्या करना चाहिए कि उस गलती को अपने ऊपर ले लेनी चाहिए। मीन्स अगर वो ऐसा करता है तो मेंबर, जो ग्रुप मेंबर होते हैं उन्हें ऐसा लगने लगता है नहीं यार मेरी वजह से इन्हें डांट पड़ रही है, ठीक है, तो वो नेक्स्ट टाइम इस चीज़ को और अच्छे से ध्यान देते हैं। बट अगर आप वहीं पर एक नेता की तरह, एक लीडर की तरह उन्हें डांटेंगे, उन्हें प्रॉब्लम क्रिएट करके और उनको आगे बढ़ाएंगे, तो ऐसा होता है यार ये तो ऐसे ही है, ठीक है, तो वो गलतियाँ उनसे बार बार होती जाती हैं।
ये चैप्टर किसका है? संगीता अरोड़ा का रियल अनुभव है इस चैप्टर के बारे में जो बताया है इन्होंने, ठीक है। अब ये कहाँ पर हैं? केंद्रीय विद्यालय में पढ़ाती हैं, के वी एस की ये टीचर हैं और EVS की टेक्स्ट बुक लिखने में, यानी कि जो हमारी EVS है ये क्लास थर्ड टू फोर्थ की बुक लिखने में ही इन्होंने मदद की थी, मीन्स ये इसकी टीम मेंबर भी हैं। इतना पॉइंट आपको चैप्टर 9 के बारे में याद रखना है। अब आपका जो चैप्टर नंबर 10 आता है, चैप्टर नंबर 10 आपका क्या कहता है कि वॉल्स टेल स्टोरी। वॉल्स का मतलब किसकी बात हो रही है यहाँ पर? दीवार की बात हो रही है, ठीक है। तो ये चैप्टर क्या कह रहा है कि जो दीवार है, कहा आपने कहावत सुनी होगी, दीवारों के भी कान होते हैं। तो यहाँ पर वो थोड़ा सा कान वाली बात ना होकर यहाँ पर ये है कि जो दीवारें हैं, मोटी मोटी दीवारें, पतली दीवारें, ठीक है, आप अलग अलग डिज़ाइन की दीवारें देखते हो तो वो कोई ना कोई बात बताती हैं कि हमारे जो पुरातन धर्म के लोग थे, ठीक है, आ, हमारे जो क्या बोलोगे आपकी जो हमारे पूर्वज लोग थे उस टाइम पर कैसा रहन सहन था, कैसी बिल्डिंगें हुआ करती थी, ठीक है, क्या चीज़ें यूज होती थी, क्या नहीं यूज होती थी, तो ये सब चीज़ें इसमें हम पढ़ेंगे। तो जो इस चैप्टर में मेन पढ़ना है वो क्या है? गोलकोंडा। गोलकोंडा के बारे में पढ़ना है। ये कहाँ पर है? हैदराबाद में था। और आपको पता है कि अब आंध्र प्रदेश का क्या हो गया है, बंटवारा हो गया है, मीन्स आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दो बट गया राज्य, ठीक है। तो हैदराबाद में था, लेकिन अब ये किस में आ चुका है? तेलंगाना में आ चुका है, ठीक है। है क्या ये? दीवार पर एक राउंड शेप का होता है, उसे क्या कहते हैं? वेसन्स या बुर्ज कहते हैं। और ऐसे ही गोलकोंडा की जो बाहरी दीवार थी उस पर कितने बुर्ज हैं? तो उस पर 87 बेसन्स या बुर्ज लगे हुए हैं, ठीक है। कुतुब शाही सुल्तानों ने गोलकुंडा में पंद्रह सौ सतासी, पंद्रह सौ अठारह से सोलह सौ सतासी, मतलब लगभग 169 ईयर तक इन्होंने क्या किया, शासन किया था। उसके पहले 1200 में गोलकुंडा काली मिट्टी का बना हुआ था, ठीक है, सॉरी गोलकुंडा जो किला था ये किसका बना हुआ था? मिट्टी का, मीन्स सॉइल का बना हुआ था और कई लोगों ने यहाँ पर शासन किया था। इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है ये आपके लिए। पहला पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है वो है गोलकोंडा फोर्ट कहाँ पर है, तो आप क्या बोलोगे हैदराबाद में है, लेकिन इस टाइम पर कहाँ है वो, तो कहाँ पर है वो, तेलंगाना में है। और दूसरा पॉइंट जो आपको याद रखना है कि कितने बुर्ज थे, ठीक है, तो वो आपको याद रखना है कि 87 बेसन्स थे। और नेक्स्ट आपको जो यहाँ पर याद रखने वाली चीज़ है वो है औरंगजेब के बारे में कि औरंगजेब यहाँ पर आक्रमण करने आया था लेकिन वो असफल रहा। मतलब कितने महीने, वो 8 महीने तक किले के बाहर इंतजार करता रहा कि कब वो आक्रमण कर सके, लेकिन वो कभी आक्रमण नहीं कर पाया, क्योंकि ये जो दरवाजे होते थे बहुत ऊंचे ऊंचे होते थे और इसमें झरोखा टाइप का बना होता था और अंदर से उससे हेल्प मिलती थी कि बाहर देखने में कि कौन से उनके एनिमी उन पर आक्रमण करने वाले हैं, तो वो क्या होते थे, इससे अलर्ट हो जाते थे, ठीक है। ये ऊंचे और गोल दरवाजे दूर से ही चीज़ें देखने में मदद करती हैं, जिससे कि आक्रमण का पता लग जाता था। जैसे मैंने आपको बोल दिया कि क्या होता था, अंदर से वो झांकते थे झरोखे से और उन्हें पता चल जाती थी कि कोई उन पर आक्रमण करने आ रहा है।
और ज़्यादातर उस टाइम पर जो चीज़ें होती थी वो किसकी बनी होती थी? ब्रॉन्ज की। ब्रॉन्ज को क्या बोलते हैं? कांसा बोलते हैं। और ये क्वेश्चन आपका आता है, ठीक है। अभी मैं कांसे के बारे में डिस्कस करती हूँ अच्छे से कि क्या होता है ये, ठीक है। तो और जो घुमंतु वर्ग के लोग होते थे वो उस टाइम पर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें किसकी बनाते थे? ब्रॉन्ज यानी कि कांसे की ही बनाते थे। कांसा होता क्या है? ये तांबे, ठीक है, तांबा और किसका मिश्रण होता है? ये टिन का मिश्रण होता है। अभी हम देखते हैं इसको आगे चल के नोट करा देते हैं आपको पॉइंट, ठीक है। सुल्तान अबुल हसन म्यूजिक और कुचिपुड़ी डांस का शौकीन था। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है कि जो सुल्तान अबुल हसन था वो किस चीज़ का शौकीन था? म्यूजिक और कुचिपुड़ी डांस का वो शौकीन था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, वहाँ पर एक दरवाज़ा था जिसका नाम क्या था? फतेह दरवाज़ा। का क्या नाम था उसका? फतेह दरवाज़ा, जो कि राजा के महल से बहुत ही दूर पर था। लेकिन ठीक है, वो जो दरवाज़ा था वो एक ऐसा दरवाज़ा था कि वहाँ पर जो कुछ भी बोला जाता था वो राजा के दरबार तक आसानी से सुनाई देता था, ठीक है। खुदाई के समय बहुत सारी पुरानी चीज़ें मिली थी जैसे बर्तन, तलवारें, ज्वेलरीज एक्सेट्रा, ठीक है। मल्लारपुर जिला कहाँ पर है, ये पॉइंट याद रखना आप, कहाँ पर है? केरल में है, ठीक है। अब इस चैप्टर से हम बच्चों को, जब टीचर आप बन जाओगे तो बच्चों को कोई सीख भी दे सकते हो, है ना। इससे क्या होगा, बच्चे का जो इमेजिनेशन पावर होगा वो आप बढ़ा सकते हो, ठीक है, समझ शक्ति बढ़ा सकते हो कि उस टाइम पर कैसा खान पान था, कैसे लोग रहते थे। तो इसको आप किसी कहानी के थ्रू या किसी ड्रामा के द्वारा, आप नाटक के द्वारा उन्हें अच्छे से समझा सकते हैं, ठीक है। अब आता है किसके बारे में, कांसा। कांसा सबसे पहला पॉइंट जो आपको यहाँ पर याद रखना है कि किसका मिश्रण होता है, तो ये तांबा, ठीक है, और टिन का मिश्रण होता है, टिन का मिश्रण होता है, तांबा और टिन का मिश्रण होता है। अच्छा, ये लिखा भी है, ये आपका पॉइंट बहुत आता है, ठीक है। तांबा और टिन को पिघलाकर कांसा बनाया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि कांसा किसका मिश्रण है, तांबा और टिन का मिश्रण होता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। इससे मूर्तियां बनती हैं, बहुत ही मजबूत होता है और ये आदिवासी लोग ज़्यादा से ज़्यादा यूज करके चीज़ों को बनाते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर 11, किसके बारे में यहाँ पर डिस्कस होगी, सुनीता विलियम्स के बारे में डिस्कस होगा, ठीक है, क्योंकि सुनीता विलियम्स कहाँ पर जाकर आ चुकी हैं, स्पेस में जाकर आ चुकी हैं और ऐसी लेडी हैं जो कि स्पेस पर, ठीक है, गई हैं और सबसे ज़्यादा दिनों तक ये रहकर आई हैं, मीन्स लगभग छः मंथ के आसपास ये वहाँ पर रहकर आई हैं, ठीक है। तो देखते हैं इनके बारे में कुछ स्टोरी। ये अपने यहाँ की नहीं थी, ये कहाँ की हैं, तो ये अमेरिका की हैं, ये भी आपको याद रखना है। ये इंडिया आई हैं, लेकिन ये कल्पना चावला के कुछ विशेष थे, कुछ उनके सपने रह गए थे जिसको पूरा करने के लिए इंडिया आई थी, बट ये मेनली कहाँ की हैं, तो ये अमेरिका की हैं। ठीक है, अब स्पेस के बारे में कुछ पॉइंट याद रखना। जो अंतरिक्ष होता है ना, वहाँ पर हवा नहीं होती है। ठीक है, तो वहाँ पर एक से दूसरी जगह पर जाने के लिए लोग क्या करते हैं, फ्लोट करते हैं, तैरते रहते हैं, इस तरीके से पहुँचते हैं, चल कर नहीं पहुँच सकता है कोई वहाँ पर। इसीलिए जब वहाँ पर कंघी होती है तो कंघी भी नहीं करने का कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि बाल हमेशा खड़े रहते हैं वहाँ पर। ठीक है, और वहाँ से अगर आप पृथ्वी को देखते हो तो आपका पृथ्वी कैसा वक्र शेप में, कर्व शेप में दिखाई देता है और सब वहाँ उड़ते रहते हैं, सारी चीज़ें उड़ती रहती हैं। जब वो मंजन ब्रश करते थे तो उसके पानी के बुलबुले भी उड़ते रहते थे। ठीक है, तो यही सब चीज़ें हैं कि वहाँ पर पानी फिक्स नहीं रहता, स्थिर नहीं रहता, बुलबुलों की तरह इधर उधर उड़ता रहता था, है ना। लोग अपने आप को बेल्ट से बांध कर रखते थे ताकि वो उड़े ना। तो ये सब चीज़ें हैं। खुद को चिपकाने के लिए उन्हें आ, मतलब एक जगह पर खुद को रखने के लिए उन्हें क्या करना होता था, खुद को चिपका कर रखना पड़ता था। ये तो हो गई स्पेस की बातें हो गई। अब स्पेस से एकदम डायरेक्टली हमें, जैसे कि हम देखते हैं ना कि हमारे अर्थ पर डिवीज़न है, ये हम बोलते हैं कि हमारी पृथ्वी पर यहाँ पर भारत है, यहाँ अमेरिका है, यहाँ पर यूके है, तो ये सब चीज़ें वहाँ से नहीं दिखाई देती। वहाँ से सिर्फ हमको क्या दिखाई देता है, अपना प्लेनेट अर्थ दिखाई देता है बस। ठीक है, अब आता है किसके बारे में, सुनीता विलियम्स के बारे में। पृथ्वी से 360 किलोमीटर दूर स्पेसशिप में गई थी और सबसे लंबे समय तक रहने वाली ये महिला हैं। ठीक है, कितने किलोमीटर दूर, थ्री हंड्रेड सिक्सटी किलोमीटर दूर ये गई थी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है नौ बारह दो हज़ार छः मीन्स नौ दिसंबर दो हज़ार छः से सोलह दिसंबर दो हज़ार छः तक। ठीक है, लगभग छः महीने से ज़्यादा। तो इसमें कुछ मिस्टेक है, देखना पड़ेगा मेरे को। ठीक है, तो ये शायद टाइपिंग करते टाइम थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, देख लेंगे। मीन्स आपको इतना याद रखना है कि सबसे ज़्यादा समय तक रहने वाली हैं ये, कितने छः महीने तक ये रही हैं वहाँ पर, या छः महीने से ज़्यादा ही रही हैं। और ये बनना क्या चाहती थी, गोताखोर बनना चाहती थी। जब वो भारत आई तो हज़ारों बच्चों को उनसे मिलने का मौका मिला। और वो भारत क्यों आई थी, तो वो कल्पना चावला जो उनकी फ्रेंड थी, उनका सपना पूरा करने के लिए वो भारत आई थी। और शिक्षकों के लिए जो टीचर हैं उनके लिए एक बहुत अच्छी बुक है, उस बुक का नाम क्या है, how we find the earth is round by Isaac Asimov. ठीक है, तो ये बुक किसने लिखी है, इसाक आसिमोव ने लिखी है, जिनको लॉन्गमैन के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, बुक का नाम क्या है, how we find the earth is round. ठीक है, ये बुक का नाम है इतना। किसने लिखी है, इसाक एसिमोव, लॉन्गमैन के नाम से जाने जाते हैं। अब जो भारत के लोग हैं ना, ये अर्जेंटीना और ब्राज़ील के लोगों से अपसाइड डाउन है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो ग्रेविटी है, ग्रेविटी के कारण ही भारत के लोग अर्जेंटीना और ब्राज़ील से क्या है, अपसाइड डाउन है। यहाँ पर ही नील आर्मस्ट्रांग के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सुना ही होगा आप सबने कि ये चंद्रमा पर जाने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे। ठीक है, ये भी कहाँ के हैं, तो ये भी अमेरिका के हैं, अपने भारत के नहीं थे। और अपने भारत से अगर स्पेस पे जाने की बात की जाए तो कौन थे, राकेश शर्मा थे, जो कि कहाँ पर गए हैं, अंतरिक्ष पर गए थे। ठीक है, नील आर्मस्ट्रांग 1969 में चांद पर उतरने वाले सबसे पहला व्यक्ति हैं।
टूटता हुआ तारा जिसे हम क्या बोलते हैं, उल्का पिंड कहते हैं। क्या होता है, जो पृथ्वी के वायुमंडल में आते ही जल जाता है। इसका मतलब आप ये समझो कि जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसमें पांच लेयर हैं, ठीक है, पांच लेयर हैं जिसे हम तापन मंडल, समताप मंडल, ठीक है, बाह्य मंडल, मध्य मंडल। तो इस तरीके से जब मैं EVS पेडागॉजी कराऊंगी तो वहाँ पर इसको करा दूंगी, क्योंकि ये Ctet से ज़्यादा यूपी टेट के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वहाँ पर मैं इसको बहुत अच्छे से डिस्कस करूँगी, पूरा अच्छे से एटमॉस्फेयर के बारे में, उनके सारे पार्ट के बारे में, क्योंकि वहाँ से आपके क्वेश्चंस डेफिनेटली आते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या याद रखना है कि जब उल्का पिंड, जिसको आप क्या बोलते हो कि टूटता हुआ तारा, इससे विष मांगो, नहीं, वो क्या होता है, जैसे ही हमारे अर्थ में आता है एटमॉस्फेयर के बाहरी लेयर में, जैसे ही वो एंटर करने की कोशिश करता है, कहाँ पर, आयन मंडल में। किस मंडल में, तो ये भी याद रखना, आयन मंडल में ही जैसे ही वो आता है क्या होता है, जलकर राख हो जाता है। तो इस तरह के हमारे पृथ्वी पर उल्का पिंड नहीं आ पाता है। नेक्स्ट पॉइंट जो इसमें याद रखनी है आपको वो क्या है, बच्चों के लिए इनकी कुछ बातें थी। सुनीता के अनुभव बच्चों को पृथ्वी का गुरुत्व समझाने में मदद करता है। जैसे न्यूटन की लॉ थे, आपने सुना होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स जो था, ठीक है, कोई भी चीज़ ऊपर फेंको तो वो क्या होता है, नीचे आकर गिरती है। जब कोई चीज़ नीचे आती है तो क्या होता है, हवा उसकी चाल को कम कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व और आज का लास्ट टॉपिक है ये, व्हाट इफ़ इट फिनिश. अगर कोई भी चीज़ है कि वो ख़त्म हो जाए तो क्या होगा। आपको पता है जितनी चीज़ ख़त्म होने लगती है उसका डिमांड उतना बढ़ता है, और जब डिमांड बढ़ता है तो उसकी कॉस्ट भी बढ़ जाती है। तो ये क्या है, एक ह्यूमन बीइंग के लिए एक प्रॉब्लम ही है कि मनी बहुत ज़्यादा, कॉस्ट बहुत ज़्यादा ही लगेगा, ठीक है, प्रोडक्शन कम हो जाता है। और यहाँ पर मेनली जो बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, पेट्रोलियम की। और आपको पता है कि पेट्रोलियम को बनने में लाखों मिलियंस ईयर लग जाते हैं, ठीक है, इसलिए इसका यूज बहुत ही लिमिटेड करना चाहिए, बहुत ज़्यादा ही मात्रा में नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसको बनने में बहुत समय लगता है और ये एक नेचुरल वे में बनता है, प्राकृतिक तरीके से बनता है, आप इसे बना नहीं सकते हो। अदालज बाउली एक कुआं है, ये कहाँ पर है, अहमदाबाद से अट्ठारह किलोमीटर दूर है। क्या निकाला गया इस चैप्टर में जो हमें पढ़ना है, तो वो ये है, पेट्रोल निकाला जाता है, ठीक है, कहाँ से निकाला जाता है, ज़मीन के नीचे से। गहरे रंग का गाढ़ा बदबूदार होता है ये, साफ करने के लिए फिर इसको रिफाइनरी भेजा जाता है। फिर ठीक है, इससे क्या बनकर आता है, कैरोसिन ऑयल बोल देते हैं, डीजल बोल देते हैं, पेट्रोल बोलते हैं, इंजन ऑयल बोला जाता है, या हवाई जहाज़ के लिए जो फ्यूल्स यूज होते हैं वो बनकर आ जाता है। एलपीजी जो कि हमारी जो घरों में सिलेंडर होते हैं उसमें डाला जाता है, ठीक है, सीएनजी जिनसे गाड़ियाँ चलती हैं, मोम, कोल तार, ग्रीस एक्सेट्रा बनते हैं किससे, ये निकाली हुई चीज़ों से, जो गाढ़ा बदबूदार चीज़ निकलता है कहाँ से, अर्थ के नीचे से, जिसको बनने में लाखों साल लग जाते हैं, लाखों मिलियन अरबों साल लग जाते हैं। यहाँ पर जो आपको याद रखना है, क्या याद रखना है बच्चों, वो एलपीजी के बारे में याद रखना है, इसका फुल फॉर्म याद रखना है, लिक्विफाइड, नोट कर लो आप लोग, liquefied petroleum gas, petroleum gas.
ठीक है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। नेक्स्ट है आपका C N G, C N G, ठीक है, सी एन जी, इस ये किस में यूज होता है? C N G compressed natural gas किसमें यूज होता है? तो आप क्या बोलोगे, गाड़ियों में यूज होता है। अभी इसका एक और चीज़ मैं बताती हूँ आपको, पहले आप इसका फुल फॉर्म देख लो, कंप्रेस नेचुरल गैस, ठीक है, compressed natural gas, natural gas. अब ये मैंने क्या बोला, गाड़ियों में यूज होता है। तो इस जो सीएनजी है इसमें सबसे ज़्यादा कौन सी पार्ट पाया जाता है, ठीक है, सीएनजी में क्या सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो आपको याद रखना, जब कोई गाड़ी चलाता है तो क्या होता है, जिसको डायरेक्शन नहीं पता होती, किसका यूज करता है, वो मैप का यूज करता है। किसका यूज करता है? मैप का। तो इसका मतलब इसमें जो गैस पाई जाती है सीएनजी में सबसे ज़्यादा एम फॉर मीथेन गैस पाई जाती है, ठीक है। तो ये भी आपको पॉइंट याद रखना है कि सीएनजी में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है, तो आप क्या बोलोगे बच्चों, मीथेन गैस पाई जाती है, ठीक है। ए से हो जाएगा आपका एथेन और पी से हो जाएगा प्रोपेन, ठीक है। इस तरीके से तीन गैसें पाई जाती हैं। इनका नाम कैसे डिसाइड किया, ये कार्बन, कार्बन के नाम पर ही कि कितने कार्बन से ये मिलकर बना है उसी के आधार पर। जैसे अगर एक कार्बन तो मीथेन, दो कार्बन तो एथेन, तीन कार्बन तो प्रोटेन, प्रोपेन, इस तरीके से ये बनता है। तो मीथेन, एथेन और प्रोपेन, लेकिन सबसे ज़्यादा क्या यूज होता है, मीथेन यूज होता है किसमें, सीएनजी में। अब आता है एलपीजी। एलपीजी का मतलब मैंने बताया लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस किस में पाया जाता है, सिलेंडर में। अब जब कोई सिलेंडर उठाता है, ठीक है, तो वो हाँफने लगता है, ठीक है, एक तरीके से इसको समझो कि उसका बीपी बढ़ जाता है। तो सिलेंडर में या एलपीजी में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है, तो याद रखना है ब्यूटेन गैस पाई जाती है, बी फॉर ब्यूटेन और पी फॉर प्रोपेन गैस पाई जाती है। लेकिन मैक्सिमम कौन पाई जाती है, तो ब्यूटेन पाई जाती है। इतना पॉइंट आपको याद रखना है। क्लियर है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या देखना है, प्लास्टिक और पेंट को बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो इतने पॉइंट हैं जो कि आपको कहाँ से मिलते हैं, इस चैप्टर से मिलते हैं। इतना आपको डिस्कस मैंने करा दिया है, आप इसको बहुत अच्छे से पढ़िएगा, समझिएगा, ठीक है। और इस बार कोशिश करना कि EVS में 30 में से 28 प्लस मार्क्स आ जाएं आपके, 25 प्लस मार्क्स आ जाएं, और मैं पूरी उम्मीद करती हूं कि आ जाएंगे आपके, ठीक है। क्योंकि अभी जितना कंटेंट हो रहा है, अगर आप इतने ही कंटेंट पढ़ोगे जितना मैं पीडीएफ दे रही हूँ, प्लस पीडीएफ में कभी-कभी क्या होता है ना कि पूरी एक्सप्लेनेशन नहीं हो पाती है, इसलिए मैं कहती हूँ कि वीडियो को आप ज़रूर देखें, ठीक है। इससे क्या होता है कि आपको एक स्टोरी आपके माइंड में बैठ जाती है और हमेशा के लिए वो याद भी हो जाता है, ठीक है। तो पीडीएफ आपकी 3-4 दिन में रेडी होकर अपलोड हो जाएंगी क्लास 5th की भी, और आप देखते रहिए। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए, ठीक है। इससे क्या होता है कि हौसला मिल जाता है, क्योंकि आपको पता है कि कितना मेहनत करके वीडियो बनाना पड़ता है, टाइप करो और वीडियो बनाओ, फिर आप समझ सकते हो ना। तो इसलिए आपका अप्रिसिएशन भी ज़रूरी है, जो कि हमें क्या करता है, इनकरेज करता है। ओके, तो आप अच्छे से पढ़ाई करिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.